जी हाँ दोस्तों, आइए आज के outsourcing kache karamchari जुड़ी कुछ खबरों को जल्दी से जान लेते हैं, कहाँ से क्या खबर आई है। तो सबसे पहली खबर देख लेते हैं दोस्तों, आज यहाँ पर चंडीगढ़ भास्कर से तीन साल बाद बढ़ी गवर्नमेंट स्कूलों में तैनात कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की सैलरी ढाई हज़ार से लेकर तीन हज़ार रुपये हुआ इजाफा। जी हाँ दोस्तों, गवर्नमेंट स्कूलों में जो चंडीगढ़ के काम कर रहे हैं कंप्यूटर टीचर और जो इंस्ट्रक्टर है उनकी सैलरी है, जो उनका जो वेतन है उसमें वृद्धि हो गई है। यहाँ पर पच्चीस सौ से तीन हज़ार रुपये तक का इजाफा देखने में मिला है। बता दें दोस्तों आप लोगों को तीन साल बाद यानी कि इनकी जो सैलरी है, DC rate है, वो पिछली बार जो बढ़ा था वो था 2019-20 में इनका जो है DC rate बढ़ा था। उसके बाद कुछ परेशानियां थी जो लगातार चल रही थी, उनका समाधान करने पर जो है विभाग लगा हुआ था, लेकिन अंततः यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे तीन साल बाद इन्हें राहत देते हुए ढाई से तीन हज़ार रुपये इनके वेतन में वृद्धि कर दी गई है। अगर बात करें तो यहाँ पर जो कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर था उनकी जो सैलरी है जूनियर कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की इकतीस हज़ार छः सौ छब्बीस से बढ़कर चौंतीस हज़ार एक सौ छप्पन हो गई है और सीनियर कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की जो सैलरी है अड़तीस हज़ार दो सौ तीन से बढ़कर इकतालीस हज़ार दो सौ उनसठ रुपये हो गई है। तो लंबे समय के बाद इनको जो है राहत मिलती हुई आप लोगों ने यहाँ पर देखी है। इसके बाद यहाँ पर बता दें जो है अन्य जो कर्मचारी हैं उनका भी DC rate बढ़ गया है दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए। जी हाँ, वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए नए DC rate जारी कर दिए गए हैं। haryana के जो कर्मचारी हैं वो भले ही इंतज़ार कर रहे हों, लेकिन यहाँ पर चंडीगढ़ के कर्मचारियों का इंतज़ार पूरा हो गया है। ग्यारह तीन दो हज़ार चौबीस यानी कि कल की डेट में ये जो है लेटर जारी कर दिया। इस पर हमने स्पेशल वीडियो बना रखी है, कल की डेट में आप लोग जाकर देख सकते हैं, चैनल पर आप लोगों को आसानी से मिल जाएगी। सभी जो है यहाँ पर जितने भी DC rate कर्मचारी हैं उनकी सैलरी में मिनिमम अगर, मिनिमम अगर बात करें तो सोलह सौ रुपये की तो यहाँ पर वृद्धि हुई ही है। यहाँ पर दो हज़ार तेईस चौबीस के रेट दिए हुए हैं, यहाँ पर चौबीस पच्चीस के यानी कि एक अप्रैल से ये रेट लागू हो जाएंगे। इक्कीस हज़ार छः सौ रुपये इनकी सैलरी हो जाएगी एक अप्रैल से, यानी कि अगले महीने की एक तारीख से। इसके बाद यहाँ पर देख लेते हैं खबर है यहाँ पर कौशल रोजगार निगम ने दोस्तों कल सैलरी जारी की है चौदह हज़ार दो सौ सतानवे रुपये आप लोग देख पा रहे हैं ग्यारह मार्च दो हज़ार चौबीस की डेट में। तो कल सैलरी आई है यहाँ पर public health engineering department Kurukshetra की जो है कौशल रोजगार निगम ने सैलरी जारी कर दी है। DC rate हुए रिवाइज, एक अप्रैल से बढ़ेगा वेतन। तो चंडीगढ़ की ही दोस्तों ये बात हो रही है, चंडीगढ़ में DC rate बढ़ गए हैं। यमुनानगर से update देख लीजिए। यहाँ पर चौदह को पंचकुला में सीएम आवास का घेराव करेंगे कंप्यूटर लैब सहायक। जी हाँ, ये haryana के जो कंप्यूटर लैब सहायक दोस्तों सरकारी स्कूलों में काम करने वाले कंप्यूटर टीचर और लैब सहायक दोस्तों परेशान है अपने वेतन वृद्धि को लेकर। दोस्तों इन्होंने वेतन वृद्धि की मांग को लेकर लगातार प्रदर्शन किया है। छः मार्च यानी कि इसी महीने की छः तारीख को सीएम आवास के सामने एक दिन का उपवास भी रखा था, लेकिन इसके बाद यहाँ पर अब इन्होंने डिसाइड किया है कि अब ये जो है प्रदर्शन करने जा रहे हैं चौदह तारीख को। इनका आरोप है कि इनकी जो है बातचीत जब हुई थी, सहमति बनी थी कि भाई जो 25 जनवरी को, जी हाँ 25 जनवरी को सीएम से मिलवाने का लिखित आश्वासन, लिखित में समय दिया गया था। किसने दिया था? मुख्यमंत्री के प्रतिनिधि संजय बडला ने इनको जो है 25 जनवरी को मुख्यमंत्री से मिलवा देंगे ऐसा आश्वासन दिया था और इनकी बातें सुन ली जाएंगी। लेकिन आज तक इनको जो है मुख्यमंत्री साहब से भी नहीं मिलवाया गया, इसलिए अब ये परेशान है, नाराज है कि भाई सरकार तो सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। पिछले 10-12 साल से जो कंप्यूटर टीचर लैब सहायक है स्कूलों में अपनी सेवाएं दे रहे हैं, लेकिन आज तक इनकी जो सैलरी है वो लैब सहायक की मात्र बारह हज़ार रुपये है, कंप्यूटर टीचर की अठारह हज़ार रुपये है, और वो भी सर्दी गर्मियों की जो छुट्टियाँ होती हैं उनकी भी सैलरी काट ली जाती है। तो अब ये चाहते हैं कि जो इनकी सैलरी बढ़ोतरी की जाए और जो सर्दी गर्मी की छुट्टियों के जो इनके पैसे काटे जाते हैं वो भी न काटे जाएं। आगे देख लीजिए, यहाँ पर महेंद्रगढ़ भास्कर से ही अपडेट देख लेते हैं। मिड डे मील वर्कर ने न्यूनतम वेतन छब्बीस हजार रुपये करने की की है मांग। तो दोस्तों मिड डे मील कर्मचारी ये भी सरकारी स्कूलों में दोस्तों अपनी सेवाएं देते हैं। मिड डे मील कर्मचारी दोस्तों खाना पकाने का काम करते हैं छोटे बच्चों के लिए, लेकिन यहाँ पर अब इन्होंने कहा है कि इनको मात्र सात हज़ार रुपये दिए जाते हैं, जो कि आर्थिक अगर हालात को देखें आज के जो कह सकते हैं भाई जो महंगाई को देखें तो उसके हिसाब से यहाँ पर जो है सैलरी वास्तव में बहुत ही कम है। सैलरी भी क्या कहें मानदेय है ये, वही सात हज़ार रुपये इनको दिए जाते हैं। तो ये छब्बीस हज़ार रुपये न्यूनतम वेतन और सरकारी कर्मचारी का दर्जा दिए जाने की मांग कर रहे हैं। रिटायरमेंट पर एक साथ यहाँ पर पाँच लाख रुपए की राशि दिए जाने की मांग कर रही हैं। और साथ में ये कहते हैं अगर कोई भी स्कूल अगर बंद किया जाता है, बंद इन द सेंस ये है कि स्कूल समायोजित कर देती है सरकार, दो स्कूलों को मिलाकर एक स्कूल कर देती है जहाँ पर बच्चे कम होते हैं। तो यहाँ पर इनका कहना है कि जहाँ पर भी स्कूलों को समायोजित किया जाता है तो वहाँ पर जो मिड डे मील कर्मचारी है उसकी नौकरी को समाप्त न करके दूसरे स्कूल में उसको एडजस्ट किया जाए और रिटायरमेंट की उम्र है उसको पैंसठ साल किया जाए। तो इन मांगों को लेकर इन्होंने यहाँ पर आवाज़ उठाई है। और महेंद्रगढ़ से ही अपडेट यहाँ पर आई हुई है दोस्तों, जो राजकीय आईटीआई है इसमें रोजगार मेला लगने जा रहा है तेरह मार्च को, यानी कि कल ये रोजगार मेला लगेगा, जिसमें जो कंपनी है आईटीआई के पास आउट छात्र इसमें जो है ट्रेनिंग कम जो छात्र हैं वो इसमें जो है भाग ले सकते हैं। बताया गया है कंपनी के पेरोल पर जो है इनको सेलेक्ट किया जाएगा। और साथ में इन्होंने यहाँ पर ये भी बताया है कि तेरह मार्च सुबह नौ बजे से अपने सभी बायोडाटा और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर पहुँच जाएं। आ, सभी छात्र यहाँ पर जो है समय पर पहुँचना सुनिश्चित करें और अपना जो है पंजीकरण करवा लें। जो भी इच्छुक कैंडिडेट है वो इसमें यहाँ पर भाग ले सकता है। कैथल से अपडेट देख लीजिए। गुलाखंड में यहाँ पर मनरेगा मजदूरों को काम देने का जो है दिया जा रहा है केवल आश्वासन, तो केवल आश्वासन दिए जाने से नाराज है मनरेगा मजदूर। यहाँ पर बताया गया है मनरेगा मजदूरों ने काम न देने के आरोप में बीडीपीओ कार्यालय के बाहर धरना दिया है। तो बता दें दोस्तों आप लोगों को इनका आरोप है कि इन्हें मात्र आश्वासन दिया जा रहा है, लेकिन रूल जो कहता है मनरेगा एक्ट दो पाँच वो कहता है कि हर साल सौ दिन का काम दिया जाएगा। अगर सौ दिन का काम नहीं दिया जाता है तो इनको भत्ता दिया जाएगा, लेकिन न तो काम दिया जा रहा है और न ही भत्ता दिया जा रहा है, जिससे ये दोस्तों इनके काम न मिलने की वजह से आर्थिक तंगी का सामना इन्हें करना पड़ रहा है। इसलिए इन्होंने यहाँ पर जो है ये ज्ञापन देने का जो है कार्यक्रम किया और विरोध जताया है कि इनको या तो काम दिया जाए या फिर भत्ता दिया जाए। तो मनरेगा मजदूर भी लगातार परेशान रहते हैं, काम की डिमांड करते ही रहते हैं, लेकिन अधिकारी हैं कि आप लोगों को पता है आश्वासन और सिर्फ आश्वासन इनको मिलते हैं। अंत में एक और अपडेट देख लीजिए, यहाँ पर एचएसएससी का एक कारनामा सामने आया है। haryana स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की लापरवाही, 22 साल के युवाओं को बना दिया एक्स सर्विसमैन। जी हां, ग्रुप डी भर्ती में खेल कोटे के तहत आवेदन करने वाले 300 युवाओं का एक्स सर्विसमैन कैटेगरी में चयन। जी हां, एक्स सर्विसमैन कैटेगरी में चयन कर दिया गया है खेल कोटे के 300 युवाओं का। बाईस बाईस साल के युवाओं को एक्स सर्विसमैन बना दिया गया है। तो यहाँ पर बड़ी गलती यहाँ पर कह सकते हैं देखने में आई है। इसमें जरूर सुधार होगा, वो तो सिंपल सी बात है, सुधार होना तो लाजमी है, लेकिन गलती तो सामने आई है। तो दोस्तों ये थी सारी की सारी आज की outsourcing kache karamchari जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं haryana में एजुकेशन से रिलेटेड kache karamchari जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें। Thank you very much.